Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach Hindi Vyakaran standard three. बच्चों, आज मैं आपके Hindi Vyakaran पाठ्य पुस्तक से पाठ बारह, जिसका शीर्षक है Viparitarthak shabd, यानी कि विलोम शब्द पढ़ाने जा रही हूँ। बच्चों, विलोम शब्द का मतलब होता है उल्टा अर्थ देने वाला शब्द, यानी कि एक दूसरे का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को Viparitarthak shabd या विलोम शब्द कहते हैं। तो शब्दों के अपने निश्चित अर्थ होते हैं बच्चों, उन अर्थों के विपरीत अर्थ देने वाले शब्द ही विलोम शब्द या Viparitarthak shabd कहलाते हैं। तो हमने कुछ प्रमुख विलोम शब्दों को लिखा है। अब वो विलोम शब्द मैं आपको बताने जा रही हूँ, आप इसे अच्छी तरह से देखेंगे कि किसका सही विलोम क्या होता है, सही विलोम क्या होता है। तो यहाँ जैसे कुछ प्रमुख शब्दों के विलोम शब्द हैं, जैसे अंकुश, तो उसका होगा निरंकुश, अकाल सुकाल, माताजी पिताजी, अकलुष कलुष, अग्रज अनुज, उत्साह अनुत्साह, सोत्साह निरुत्साह, लड़का लड़की, अधिकतम न्यूनतम। अनुराग का विलोम होता है बच्चों विराग, आजाद का गुलाम, आस्था का अनास्था, आ, उसी तरह से अस्वस्थ का स्वस्थ, मान का अपमान, मान का अपमान, अल्पायु का विलोम होता है बच्चों दीर्घायु, अंतर्मुखी का विलोम होता है बच्चों बहिर्मुखी, अल्पसंख्यक का सही विलोम होगा बहुसंख्यक, विशालकाय, विशालकाय का विलोम शब्द होगा लघुकाय। विशाल का मतलब बहुत बड़ा होता है और लघु का मतलब छोटा होता है, तो विशालकाय लघुकाय हो गया। अगर यहाँ पर विशाल रहता तो उसका विलोम होता, उल्टा शब्द होता लघु। उसी तरह से अंधेरा, अंधेरा का विलोम होगा उजाला, अतिवृष्टि उसका अनावृष्टि, अंधकार का विलोम प्रकाश, अंदर का विलोम बाहर, इच्छा का अनिच्छा, आदर का विलोम अनादर, मित्र का शत्रु। लेकिन मित्र का यहाँ पर मित्र है तो शत्रु ही लिखेंगे, दोस्त नहीं लिखेंगे। ये यहाँ पर दोस्त अगर रहता मित्र की जगह पर तो उसका शत्रु नहीं विलोम होता, मित्र दोस्त रहता तो क्या हो जाता बच्चों, उसका विलोम शब्द दुश्मन हो जाता। इस तरह से मैंने आपको आज 25 विलोम शब्द पढ़ाई हूँ। ये 25 विलोम शब्द आप अपने अभ्यास पुस्तिका में लिखकर उसे अच्छी तरह से याद कर लेना बच्चों। धन्यवाद।